हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है गौरव और आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.6 का क्वेश्चन नंबर वन का फोर्थ पार्ट। अगर आपको बाकी के पार्ट्स देखने हैं तो उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, तो आप उन लिंक्स पे क्लिक करके देख सकते हो। तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये। Solve the following pair of equation by reducing them to a pair of linear equation. Okay, तो देखो इसमें हमें दो इक्वेशन दे रखी है, तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इन दोनों इक्वेशन को सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, फिर इन दोनों इक्वेशन के हम सॉल्यूशन निकालेंगे। तो सॉल्यूशन निकालने के आपके पास बहुत सारे मेथड है, जैसे कि आपका सब्सटीट्यूशन मेथड हो गया, एलिमिनेशन मेथड हो गया, या फिर आपका क्रॉस मल्टीप्लीकेशन मेथड हो गया। तो तो आपकी मर्जी है, आप किसी भी मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हो, क्योंकि आंसर आपका सेम आएगा। किसी भी मेथड से करो आंसर आपका सेम आएगा। तो ट्राई हमेशा यही करना कि जो मेथड आपको अच्छे से आता है उस मेथड से करना, क्योंकि जो मेथड आपको आता है, जो मेथड आपको आसान लगता है, उस मेथड से करोगे तो आपके मिस्टेक होने के चांसेस कम हो जाते हैं। ओके, तो देखो अब करते हैं इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व। तो देखो किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने से पहले हमें क्या चेक करना होता है कि जो उसके वेरिएबल है वो न्यूमरेटर में है या फिर डिनोमिनेटर में है। तो देखो वेरिएबल क्या होते हैं, एक्स और वाई, इनको क्या बोलते हैं, वेरिएबल। तो हमें पहले चेक करना है कि एक्स और वाई आपके न्यूमरेटर में है या फिर डिनोमिनेटर में है। तो देखिए जो आपका एक्स है वो भी आपका डिनोमिनेटर में है और जो आपका वाई है वो भी आपका डिनोमिनेटर में है। तो कभी भी आपके वेरिएबल अगर डिनोमिनेटर में दिखे तो हम क्या करते हैं, लेट करते हैं। क्यों लेट करेंगे, क्योंकि जनरली क्या होता है कि जो हमारे वेरिएबल होते हैं ना वो हमेशा न्यूमरेटर में होते हैं, और अगर ये न्यूमरेटर में होते तो क्या करते, डायरेक्ट एलसीएम लेके इसको सॉल्व कर देते। काफी बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। तो मैंने आपको जस्ट सिंपल ट्रिक बता दिया, अगर आपके वेरिएबल न्यूमरेटर में है तो क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे, और अगर आपके वेरिएबल डिनोमिनेटर में है तो क्या करेंगे, लेट करेंगे। तो देखो यहाँ पे तो डिनोमिनेटर में है तो इसको लेट करते हैं। तो देखो मैं इन दोनों इक्वेशन को क्या लिख सकता हूं, इस तरीके से लिख सकता हूं। देखो ये क्या है, five by x minus one है, तो इसको मैं क्या लिखूंगा, five into one by x minus one, ये चीज लिख सकता हूं ना मैं, क्योंकि मैंने फाइव को अलग कर दिया और एक्स माइनस वन को अलग कर दिया, ठीक है। और ये हमारा सेम का सेम रहेगा, one by y minus two equal to two, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बीच में लाइन ड्रॉ कर देता हूं ताकि दोनों इक्वेशन अलग अलग दिखाई दे। और सेकंड इक्वेशन को भी मैं इसी तरीके से लिखूंगा। देखो six into one by x minus one minus three into one by y minus two equal to one, ठीक है। जो चीज मल्टीप्लाई थी उनको मैंने अलग अलग कर लिया। तो देखो अब लेट किस चीज को करना है, ये चीज है ना, देखो one by x minus one, इसको लेट करना है, और ये जो हमारी दूसरी चीज है one by y minus two, इसको लेट करना है, ठीक है। तो जो चीज हमारी अलग अलग आई है उनको लेट करते हैं, क्योंकि देखो ये चीज वो है जो दोनों इक्वेशन के अंदर सेम है। देखो फर्स्ट इक्वेशन के अंदर भी हमारी one by x minus one है और सेकंड इक्वेशन के अंदर भी है, तो और सेकंड इक्वेशन के अंदर ये भी है one by y minus two. तो जो चीज कॉमन होती है ना हमेशा उसको लेट करते हैं। तो one by x minus one दोनों इक्वेशन के अंदर है और सेम उसी तरीके से one by y minus two भी दोनों इक्वेशन के अंदर है। तो मैं इनको लेट करता हूं। तो देखो यहाँ पे मैं लिखूंगा Let one by x minus one equal to a, तो मैं one by x minus one को ए लेट कर लेता हूँ और सेम उसी तरीके से one by y minus two को मैं बी लेट कर लेता हूँ। तो लेट कर लिया मैंने। तो देखो ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, जहाँ पे भी इस इक्वेशन के अंदर one by x minus one है वहाँ पे मैं क्या पुट करूँगा, ए पुट करूँगा। तो देखो ये क्या बन जाएगी, फाइव इंटू ए प्लस और आपका one by y minus two की जगह क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। तो यहाँ पे बी लिखता हूँ इक्वल टू टू, ये चीज आ गई। और सेम उसी तरीके से देखो सेकंड इक्वेशन के अंदर भी यही चीज पुट करेंगे, तो six into one by x minus one की जगह क्या आएगा, ए आ जाएगा, माइनस थ्री इंटू बी हो जाएगा इक्वल टू वन। ओके, तो इनको सॉल्व करते हैं। देखो फाइव इंटू ए है तो क्या आ जाएगा, five a plus b equal to two. तो हमारी फर्स्ट इक्वेशन ये आ गई। तो देखो जो क्वेश्चन में दे रखी थी ना उसको हमने सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया और सेम उसी तरीके से सेकंड इक्वेशन को भी सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट कर लिया, six a minus three b equal to one. तो देखो मैं यहाँ पे दोनों इक्वेशन का नाम लिख देता हूँ, ये हमारी इक्वेशन नंबर वन हो गई और ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हो गई। तो देखो अब तक हमने क्या किया यहाँ पे, पहले मैंने चेक किया कि वेरिएबल आपके डिनोमिनेटर में है या नहीं, तो यहाँ पे तो डिनोमिनेटर में थे तो मैंने लेट कर लिया, जो चीज डिनोमिनेटर में थी उसको मैंने ए और बी लेट कर लिया, तो वैल्यू पुट की है तो हमारी दोनों इक्वेशन सिंपल फॉर्म में कन्वर्ट हो गई। ओके, अब हम करेंगे इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व। तो देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि आपकी मर्जी है किसी भी मेथड से इनको सॉल्व कर सकते हो, आपकी मर्जी है, क्योंकि आंसर तो आपका सेम आएगा, ठीक है। तो ट्राई हमेशा यही करना कि जो मेथड आपको ईजी लगता है उससे करना। ओके, अब मैं इन दोनों इक्वेशन को नेक्स्ट पेज पे सॉल्व करता हूँ। तो ये हमारी दोनों इक्वेशन आ गई। अब मैं इन दोनों इक्वेशन को एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करता हूँ। तो जरूरी नहीं कि मैं जो मेथड अप्लाई कर रहा हूँ वही मेथड आप अप्लाई करोगे, आप कोई भी मेथड अप्लाई कर सकते हो। तो, तो आपने एलिमिनेशन मेथड पिछली एक्सरसाइज में यूज कर रखा है तो आपको आइडिया होगा कि एलिमिनेशन मेथड में क्या करते हैं। अगर फिर भी कोई ऐसा स्टूडेंट है जिसको नहीं आता तो उनको बता देता हूँ। तो एलिमिनेशन मेथड में हम क्या करते हैं, एलिमिनेशन मेथड में हमेशा कोफिशिएंट सेम किए जाते हैं। तो देखो यहाँ पे ए का कोफिशिएंट क्या है, फाइव है, और यहाँ पे दूसरी इक्वेशन में ए का कोफिशिएंट क्या है, सिक्स है, ठीक है। या तो हम ए के कोफिशिएंट को सेम करें या फिर हम बी के कोफिशिएंट को सेम करें। देखो पहली इक्वेशन में बी का कोफिशिएंट क्या है, वन है, और दूसरी इक्वेशन में बी का कोफिशिएंट माइनस थ्री है। तो देखो बी का कोफिशिएंट सेम करना थोड़ा इजी है, तो मैं बी के कोफिशिएंट को सेम करता हूं। देखिए तो मैं पहली इक्वेशन को अगर मैं थ्री से मल्टीप्लाई कर दूँ तो हमारे बी के कोफिशिएंट सेम हो जाएँगे, बिल्कुल हो जाएँगे। देखो तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ मल्टीप्लाइंग, मैं यहाँ पे लिखता हूँ मल्टीप्लाइंग इक्वेशन वन बाय थ्री। तो मैं फर्स्ट इक्वेशन को थ्री से मल्टीप्लाई करता हूं, देखो क्या बन जाएगा ये, three into Five a plus one b equal to two into three, ये चीज आ गई। तो देखो ये थ्री आपका ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई है, यानी कि ये थ्री आपका पहले फाइव ए के साथ मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा फिफ्टीन ए, और ये थ्री आपका फिर वन बी के साथ मल्टीप्लाई होगा तो कितना आएगा थ्री बी, और ये टू इंटू थ्री कितना हो जाएगा सिक्स। तो हमारी पहली इक्वेशन इसमें कन्वर्ट हो गई, यहाँ तक आया आपको समझ। तो मैंने पहली इक्वेशन को इसमें कन्वर्ट कर लिया और जो हमारा बी का कोफिशिएंट है वो थ्री आ चुका है। और हमारा जो सेकंड इक्वेशन थी, देखो सेकंड इक्वेशन क्या थी, यहाँ पे लिखता हूं मैं second equation six a minus three b equal to one, ये हमारी इक्वेशन नंबर टू थी और इसको मैं इक्वेशन नंबर थ्री मान लेता हूं। तो देखिए यहाँ पे जो इक्वेशन नंबर टू है और जो इक्वेशन नंबर थ्री है, इनके जो बी वाले कोफिशिएंट है वो सेम है, दोनों के आगे थ्री थ्री है, तो दोनों के कोफिशिएंट आपके सेम हो गए। ओके, अब देखो कोफिशिएंट तो हमारे सेम हो गए। अब मैं क्या करूंगा, अगला स्टेप क्या होता है, तो मैं यहाँ पे आपको एक ट्रिक बताता हूँ कि जो भी आपके कोफिशिएंट आए हैं उनके साइन से पता चलेगा कि आगे हमें क्या करना है। अगर हमारे दोनों के साइन सेम आ जाए तो क्या करेंगे, तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे। मान के चलो दोनों के आगे प्लस प्लस होता तो क्या करते, सब्ट्रैक्ट करते। और लेकिन अगर आपका साइन दोनों के डिफरेंट आ जाए तो देखो यहाँ पे दोनों के साइन डिफरेंट है, एक के आगे माइनस है, एक के आगे प्लस है, तो डिफरेंट होते हैं तो क्या करते हैं, ऐड करते हैं। तो यहाँ पे तो दोनों के आगे डिफरेंट साइन है, तो यहाँ पे इन दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। कौन सी कौन सी इक्वेशन को ऐड करते हैं, जिनके कोफिशिएंट सेम हो, ठीक है। अब फर्स्ट इक्वेशन का तो कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हमारी फर्स्ट इक्वेशन थर्ड इक्वेशन में कन्वर्ट हो गई है। ओके, तो अब मैं करता हूं सेकंड इक्वेशन और थर्ड इक्वेशन को ऐड। तो अब मैं नेक्स्ट पेज पे ऐड करके दिखाता हूं, देखिए। तो देखो यहाँ पे हमारी दोनों इक्वेशन आ गई। अब मैं इनको ऐड करता हूं। तो मैं ऐड क्यों कर रहा हूं, क्योंकि दोनों के साइन डिफरेंट है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूं adding equation number two and equation number three. Okay, तो ऐड करते हैं, देखिए क्या बन जाएगा ये six a minus three b equal to one, और ए के नीचे ए वाली वैल्यू लिखेंगे fifteen a plus three b equal to six, और इन दोनों को ऐड करते हैं। तो देखो हम इनको ऐड करेंगे तो six a plus fifteen a कितना हो जाएगा, ये आपका ट्वेंटी वन ए हो गया। अब देखो minus three b plus three b कितना हो जाएगा, ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का, तो कैंसिल हो गए। वन प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, सेवन। तो देखो ये हमारी क्या आ गई, यहाँ पे मैं करता हूँ इसको इधर लाइन ड्रॉ करके राइट साइड करता हूँ, तो ये चीज आ गई हमारी twenty one a is equal to seven. तो ट्वेंटी वन डिवाइड में चला जाएगा, तो ए की वैल्यू आ गई हमारी seven by twenty one, seven one जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो ए की वैल्यू हमारी क्या आ गई, ए की वैल्यू आ गई हमारी वन बाई थ्री। ओके, तो अब देखो हमारी ए की वैल्यू तो आ गई, अब मैं निकालूंगा बी की वैल्यू। तो मैं बी की वैल्यू निकालने के लिए क्या करूंगा, इस ए की वैल्यू को आपकी मर्जी है किसी भी इक्वेशन के अंदर पुट कीजिए, चाहे आप इक्वेशन नंबर वन के अंदर पुट करो, सेकंड के अंदर पुट करो या थर्ड के अंदर पुट करो, आपकी मर्जी है, क्योंकि आंसर आपका सेम आएगा। तो हमेशा ट्राई यही करना कि जो इक्वेशन आपको सिंपल दिखे ना उसके अंदर पुट करना, ओके, ताकि आपकी कैलकुलेशन कम हो जाएगी।
तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे इसको इक्वेशन नंबर टू के अंदर पुट करता हूँ। तो मैं करता हूँ नेक्स्ट पेज पे। तो देखो ये हमारी इक्वेशन नंबर टू है और ये हमारी ए की वैल्यू है। तो यहाँ पे देखो इक्वेशन नंबर टू के अंदर जहाँ भी आपको ए दिख रहा है वहाँ पे क्या पुट कर दूँगा मैं? वन बाय थ्री पुट कर दूँगा। तो देखो ये क्या हो जाएगा? Six into one by three minus three b equal to one. Three से ये सिक्स कैंसिल टू पे, क्योंकि थ्री टू ज़ा सिक्स होता है। तो ये क्या हो जाएगा? Two minus three b equal to one. तो यहाँ से बी की वैल्यू निकालेंगे। तो देखो बी की वैल्यू मैं कैसे निकालूँगा? पहले मैं इस टू को राइट साइड भेज देता हूँ। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Minus three b equal to one minus two, okay. तो minus three b equal to minus one, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो बी की वैल्यू हमारी क्या आ गई? बी की वैल्यू हमारी वन बाई थ्री आ गई। तो देखो ए की वैल्यू भी हमारी वन बाई थ्री आई थी और बी की वैल्यू भी हमारी वन बाई थ्री आ गई। तो अब देखो हमें क्वेश्चन के अंदर एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी थी, तो यहाँ तक हमारा क्वेश्चन कंप्लीट नहीं हुआ, अभी हमें एक्स और वाई की वैल्यू भी निकालनी है। तो देखो एक्स और वाई की वैल्यू कैसे निकालूँगा मैं? तो जो चीज मैंने लेट की थी वही चीज लेके चलेंगे। तो मैंने क्या लेट किया था क्वेश्चन के स्टार्टिंग में? मैंने लेट किया था one by x minus one equal to a. A को मैंने ये लेट किया था और बी को मैंने क्या लेट किया था? One by y minus two is equal to b. ये चीज लेट की थी ना मैंने। तो यहाँ पे देखो वैल्यू पुट करेंगे तो one by x minus one, तो ए कितना है हमारा? वन बाई थ्री है, तो पुट कर दिया। सेम उसी तरीके से बी की वैल्यू पुट करते हैं, बी हमारा वन बाई थ्री आया, ठीक है। तो वैल्यू पुट कर दी। अब हम इनको सॉल्व करते हैं। देखिए तो यहाँ पे मैं रेसिप्रोकल लूँगा, तो यहाँ पे रेसिप्रोकल करूँगा तो क्या हो जाएगा, नीचे की चीज ऊपर चली जाएगी, ऊपर की चीज नीचे आ जाएगी, यानी कि न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर आपस में इंटरचेंज हो जाएँगे। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, x minus one equal to three आ गया, और ये माइनस वन उधर जाके प्लस हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, थ्री प्लस वन कितना हो जाएगा, फोर। तो एक्स की वैल्यू हमारी क्या आ गई, फोर आ गई। सेम उसी तरीके से इधर भी रेसिप्रोकल करेंगे तो देखो नीचे वाली चीज ऊपर चली जाएगी, यानी कि y minus two is equal to three आ गया, तो माइनस टू उधर चला जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो y की वैल्यू आ गई हमारी फाइव। ओके, तो देखो x की वैल्यू हमारी फोर आई और हमारी y की वैल्यू फाइव आई, और यहाँ पे हमारा क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो होप करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ आया। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ आया तो आप इस वीडियो को प्लीज लाइक करें और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, और प्लीज कमेंट करके बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.